Hello guys, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल kushtalk में। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल और टाइटल में पढ़ लिया होगा कि इस बार मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं दिसंबर 2022 एग्जाम का इंग्लिश का क्लास ट्वेल्थ का पेपर मैं आप लोग को इस वीडियो में आप लोग को पूरा दिखाने वाला हूं। इसके पहले मैंने बायोलॉजी का भी दिखाया है पिछले वीडियो में, वो आप लोग ज़रूर देखे होंगे I hope. तो चलिए मैं आप लोग को इंग्लिश का QUESTION PAPER दिखाता हूँ और वीडियो को स्टार्ट करता हूँ।
हेलो गाइस, मैं हूं कुशाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल kushtalk। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब के बटन को क्लिक करें और हमारे वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए घंटी के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।
तो गाइज़, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं जैसे ही एग्ज़ाम ख़त्म होता है तो मैं QUESTION PAPER अपलोड करना स्टार्ट कर देता हूँ, जैसे कोई भी एग्ज़ाम ख़त्म होता है, ताकि आगे आने वाले सेशन के स्टूडेंट के लिए आसान हो सके वो और वो अपना तैयारी अच्छे से कर सके। तो इस वीडियो में मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूँ क्लास ट्वेल्थ का दिसंबर 2022 सेशन का इंग्लिश का QUESTION PAPER। इसके पहले बायोलॉजी का QUESTION PAPER आप लोग देख चुके होंगे I hope, और आप लोग को वीडियो भी पसंद आया होगा। तो चलिए आप लोग को दिखाता हूँ इंग्लिश का QUESTION PAPER। तो ये रहा इंग्लिश का QUESTION PAPER। देखिए, Bihar board of open schooling and examination दिसंबर 2022 का ये QUESTION PAPER है, पढ़ पा रहे होंगे आप लोग। 23 में एग्ज़ाम हुआ था उसका। और ट्वेल्थ का ये इंग्लिश का QUESTION PAPER, फुल मार्क्स 100 है क्योंकि इसमें प्रैक्टिकल नहीं होता है, और पासिंग मार्क्स 30 है, ठीक है। जिसमें प्रैक्टिकल होता है उसमें 80 मार्क्स का रहता है फुल मार्क्स और 24 पासिंग, लेकिन इसमें प्रैक्टिकल नहीं होता है इंग्लिश में, तो ये 100 मार्क्स फुल है और 30 पासिंग है। 3 घंटा 15 मिनट का टाइम मिलता है इसमें, और इंस्ट्रक्शन सारे क्वेश्चन में जो रहता है वही सेम इसमें भी रहता है, आप लोग पढ़ भी सकते हैं। अब बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। फर्स्ट सेक्शन जो रहता है वो रहता है पैसेज, ठीक है। ये आप पिछला कोई भी QUESTION PAPER उठा के देखेंगे इंग्लिश का, आप लोग को बहुत सारा क्वेश्चन, ऑलमोस्ट मैं बोलूँगा 60 टू 70% क्वेश्चन प्रीवियस ईयर QUESTION PAPER से ही आता है bbose का इंग्लिश और हिंदी के एग्जाम में। इतना तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि इंग्लिश और हिंदी का QUESTION PAPER लास्ट प्रीवियस ईयर का आप लोग देखेंगे तो 60 टू 70% सेम ही रहता है क्वेश्चन, ठीक है। पैटर्न बिल्कुल तो एकदम 100% सेम रहता है, आप लोग ध्यान से देखिएगा। पहला है पैसेज। बहुत लोगों का ये कंप्लेन रहता है कि आप पूरा आंसर नहीं बताते हैं, तो आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा मैं पूरा आंसर इसलिए नहीं बताता हूँ क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबा हो जाता है। QUESTION PAPER का वीडियो मेरा 10 से 11 मिनट का रहता है, बट अब मैं आंसर बताने लगूँगा तो वो 20 मिनट, 15 मिनट, 25 मिनट भी हो सकता है, इसलिए मैं उससे बचने का प्रयास करता हूँ और छोड़ता इसलिए भी हूँ ताकि आप लोग गूगल कीजिए, बुक से सर्च कीजिए, उससे आप लोग के दिमाग में बैठेगा और आप लोग अच्छे से एग्जाम दे पाएंगे। तो चलिए मैं क्वेश्चन दिखा देता हूँ आप लोग को बिना किसी देरी के। तो पहला जो सेक्शन रहता है वो 8 मार्क्स का रहता है पैसेज का, ठीक है। इसमें आप लोग पैसेज पढ़ना रहता है ये 4-5 लाइन का, और उसके नीचे आप लोग को ये क्वेश्चन दिया रहता है 4, उसका आंसर लिखना रहता है, ठीक है, और वो 2-2 मार्क्स का रहता है। तो पहला क्वेश्चन जैसे है कि why did the fox look for food, तो इसका आंसर होगा बिकॉज ही वॉज हंग्री, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है। What did he सी, उसने क्या देखा, तो he saw a bunch of grapes. देखिए he saw a bunch of grapes यहाँ पे लिखा हुआ। तीसरा क्वेश्चन है what did he do to get the grapes, उसने क्या किया, तो इसका आंसर भी लिखा हुआ है he jumped to get the grapes, ऐसे आप लोग को लिखना है। चौथा है what did he say before he went away, तो आप लोग को क्या लिखना है यहाँ पर, he said these grapes are sour. देखिए ये आप लोग को आंसर है, ये लाइन जो है, ठीक है। तो फर्स्ट का ये हो गया। अब दूसरा क्वेश्चन है transform the following sentences as directed. ये तीन मार्क्स का है और तीन क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। ये क्या बोल रहा है कि आप लोग को जो सेंटेंस दिया गया है ये आप लोग को जो राइट साइड में लिखा हुआ है वो आप लोग को करना है। तो पहला क्वेश्चन जैसे कि है he is too weak to walk, इसमें बोल रहा है रिमूव टू, ठीक है। तो आप लोग को इसमें ये नहीं करना है कि टू हटा देना है और he is weak to walk लिख देना है डायरेक्ट, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। बहुत सारे स्टूडेंट इनको नहीं पता है, ग्रामर का उतना नॉलेज नहीं है, वो क्या करेंगे यहाँ से टू को रिमूव कर देंगे और जो सेंटेंस है वही लिख देंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, आप लोगों को मैंने बहुत सारे इंग्लिश के QUESTION PAPER प्रीवियस ईयर में आप लोगों को मैंने बताया कि सेम क्वेश्चन आप लोग जाके देखेंगे, उसमें भी मैंने बताया है। तो इसमें आंसर हो जाएगा he is so weak, he is so weak that he can not walk. ठीक है, क्या आंसर हो गया पहला का, he is so weak that he can not walk, पहला आंसर ये हो गया। दूसरा है ही ब्रैकेट में गो टू स्कूल यस्टरडे। अब इसमें क्या करना है कि गो जो आ-, है यहाँ पर वर्ब, इसको चेंज करना है करेक्ट फॉर्म में। तो इसमें क्या हो जाएगा answer, he went to school yesterday. ठीक है, गो की जगह क्या हो जाएगा, वेंट हो जाएगा। तीसरा है it fill the blanks rain today, इसमें क्या करना है, वर्ब डालना है। तो इसमें क्या हो जाएगा, may, it may rain today, fill the blanks में क्या हो जाएगा, may, M A Y, may. तो ये रहा दूसरा। तीसरा filling the blanks with appropriate article, चार मार्क्स का ये क्वेश्चन है और ये चार क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है। इसमें क्या करना है, आर्टिकल फिल करना है फिलिंग द ब्लैंक्स में। He is dash one eyed man, तो इसमें क्या हो जाएगा, ए, अ, ठीक है, he is a one eyed man. फिर है ही इज डैश यूरोपियन, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसमें भी ए, ठीक है, he is a European. Honesty is dash best policy, तो क्या हो जाएगा, the, T H E, T H E, honesty is the best policy. फिर है Ram is dash good boy, a good boy, ठीक है, इसमें भी अ हो जाएगा। तो ये हो गया फिलिंग द ब्लैंक्स। अगला है change the following sentence into indirect speech, यानी कि जो सेंटेंस दिया गया है ये चार, उसको आपको इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। ये भी चार मार्क्स का ये क्वेश्चन है, एक एक, एक मार्क्स का। जैसे कि पहला क्वेश्चन है, सारा मैं आंसर नहीं बताऊंगा। जैसे कि पहला है he said to me please give me a glass of water, इसको आपको इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है, तो क्या आंसर हो जाएगा इसमें, he requested me to give him a glass of water.
फिर से आप लोग सुन लीजिए, he requested me to give him a glass of water. ठीक है, तो ये आंसर हो गया ए का। बी क्वेश्चन नंबर है, Ram said it may rain today. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा इनडायरेक्ट स्पीच में कि राम टोल्ड मी, ठीक है, Ram told me it will rain today. क्या हो जाएगा, Ram told me it will rain today.
Video में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी bbose एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और आपको प्रीवियस ईयर QUESTION PAPER देखना है और वो नहीं मिल पा रहा है तो उसके लिए आपको मेरे चैनल पर आना है। ये मेरा चैनल है kushtalk. उस चैनल पर आने के बाद आपको Playlist पे जाना है। Playlist में आप लोग को QUESTION PAPER BBOSE से एक Playlist देखने को मिलेगा, इस पर आप लोग को क्लिक करना है। जैसे ही आप QUESTION PAPER BBOSE के Playlist पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको सारा प्रीवियस ईयर QUESTION PAPER available है। क्लास टेंथ का है या फिर ट्वेल्थ का, दोनों का अवेलेबल है। 2019 से लेकर अब अभी तक का अवेलेबल है, 2019 का है, 20 का है, 21 का है और 22 का जून तक अवेलेबल है। और ये प्रीवियस ईयर QUESTION PAPER देखना और सॉल्व करना सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ना सिर्फ अभी होने वाले एग्जाम बल्कि आने वाले फ्यूचर में जितने भी bbose के एग्जाम होंगे उनमें प्रीवियस ईयर QUESTION PAPER से बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो मैच करते हैं। लगभग 20 से 30% क्वेश्चन जो है वो प्रीवियस ईयर QUESTION PAPER से ही आते हैं। और आप लोग प्रीवियस ईयर QUESTION PAPER जरूर देखिए। इस Playlist का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा।
तो फिर अगला क्वेश्चन क्या है, I said to him do you know English. ठीक है, ये क्वेश्चन है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा चौथा का, डी का, I asked him if he know, if he knew English. ठीक है, चौथा का आंसर क्या हो जाएगा, I asked him if he knew English. ये हो गया चौथा का आंसर सारा। अब पांचवा, use the correct form of verb given in the bracket. ये भी चार मार्क्स का क्वेश्चन है, ये भी चार क्वेश्चन है। तो इसमें क्या बोल रहा है कि करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब आपको इसमें फिल करना है, जो ब्रैकेट में लास्ट में लिखा हुआ है मीट, कम, राइज, मेक, तो इसका correct form of verb fill करना है। तो ही मेट, एम ई टी हो जाएगा यहाँ पर, मीट की जगह met, met me yesterday. My father comes to Patna next Sunday. The sun rises in the east, rise की जगह राइजेज एस लग जाएगा। Two and two makes four हो गया। अब ट्रांसलेशन है पाँच मार्क्स का, ये पाँच ट्रांसलेशन है। गाय दूध देती है पहला है, तो हो जाएगा काउ गिव्स मिल्क, गाय का दूध मीठा होता है, काउज मिल्क इज स्वीट। पटना बिहार की राजधानी है, Patna is the capital of Bihar. रानी नाच रही है, the queen is dancing. The Shri Nitish Kumar Bihar के मुख्यमंत्री है, Shri Nitish Kumar is the chief minister of Bihar. यह ट्रांसलेशन हो गया। अगला है seven number question, change the following sentences from active to passive. ये भी चार मार्क्स का है, चार क्वेश्चन। इसमें क्या है, आप लोग को सेंटेंस जो दिया गया है इसको आप लोग को एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस में चेंज करना है। जैसे कि पहला है please give me a glass of water, तो इसका आंसर हो जाएगा let a glass of water be given, ठीक है, let, let a glass of water be given. He knows me, क्या हो जाएगा, I was known by him. He is writing a letter, क्या हो जाएगा, a letter is being written by him. He played cricket, cricket is played by him, ठीक है, हो गया। आठवां क्वेश्चन है use the following items and phrases in the following sentence to make your own words. ये भी चार मार्क्स का है, ये भी चार क्वेश्चन है। तो इसमें क्या बोल रहा है, ये जो वर्ड ये जो है इससे आप लोग को सेंटेंस बनाना है, एक सेंटेंस, ओनली एक सेंटेंस। जैसे लुक आफ्टर है, लुक आफ्टर से एक सेंटेंस बनाना है, तो मैं एग्जांपल के तौर पे ब-, बोल देता हूँ, he still helps me look after my mum. दूसरा एग्जांपल मैं आप लोगों को देता हूँ, we will help you look after your finances. वैसे इन सर्च ऑफ दूसरा है, तो इसका क्या हो जाएगा sentence, he travel to Europe in search of work. उसमें आ गया ना इन सर्च ऑफ, तो हर सेंटेंस में आपका जो वर्ड लिखा हुआ है वो आप लोग का वर्ड उस सेंटेंस में आना चाहिए। जैसे गिव अप, तो इसका क्या हो जाएगा, I am not ready to give up just now, ठीक है, जस्ट येट। वैसे टेक केयर ऑफ, तो टेक केयर ऑफ का क्या हो जाएगा, I will always be here to take care of you. हो गया, इजी है। फिर है नौवां नंबर क्वेश्चन, इसमें है क्या रिमूव टू, जो आपको पहला इसके पहले भी आया था रिमूव टू वाला, वैसा ही करना है। क्या बोला जा रहा है, टू रिमूव करना है विदाउट चेंजिंग देयर सेंसेस, बिना सेंस चेंज किए आप लोग को टू इस सेंटेंस से रिमूव करना है। तो आप लोग को ध्यान में रखना है, डायरेक्ट आप लोग को टू रिमूव करके सेंटेंस नहीं लिख देना है, आपको मीनिंगलेस, मीनिंगफुल सेंटेंस आप लोग को इसमें आप लोग को बनाना होगा, मीनिंगलेस सेंटेंस आप लोग को नहीं लिखना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, he is so weak that he can not run. वैसे ही आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। फिर अगला filling the appropriate preposition, preposition इसमें आप लोग को फिल करना है, जिसमें पहला हो जाएगा ही, इसमें दो मार्क्स का क्वेश्चन है और दो क्वेश्चन ही है, इसलिए दो मार्क्स का। He jumped into the wall हो जाएगा। What is the time by your watch, ठीक है, हो गया ये दस क्वेश्चन नंबर हो गया। अब है इलेवन क्वेश्चन नंबर, जो कि अब एसे है। Write an essay in about one hundred to one twenty five words on any of the following. ये दस मार्क्स का क्वेश्चन है और कितने वर्ड में बोल रहा है एसे लिखने के लिए, एक सौ से एक सौ पच्चीस वर्ड, बट आप लोग को एग्जैक्ट गिन के इतने वर्ड का नहीं लिखना है, ये आप लोग ध्यान में रखिएगा। आप लोगों को अगर एक सौ से एक सौ पच्चीस बोला जा रहा है तो आप लोग डेढ़ सौ से दो सौ के बीच लिखिएगा, यानी कि दो पेज का जरूर लिखिएगा, तभी आप लोग को दस में से दस मार्क्स आने का चांस रहेगा। और आप लोग को तीन यहाँ पर दिया गया है ऑप्शन, इसमें से आप लोग को किसी एक पे आप लोग को ऐसे लिखना है, या तो आप एम इन योर लाइफ पे लिखिए, या तो फ्लड पे लिखिए, या फिर विलेज फेयर पे लिखिए।
तीनों पे आप लोग को नहीं लिखना है, ये ध्यान में रखिएगा, तीनों में से किसी एक पर लिखना है। और 10 मार्क्स का ये क्वेश्चन रहेगा और 100 से 125 वर्ड बोला जा रहा है, लेकिन आप लोग को 150 से 200 वर्ड के बीच में लिखना होगा, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। अब दूसरा क्वेश्चन इसी में है और करके, या तो आप एसे लिखिए या तो आप एप्लीकेशन लिखिए। तो एप्लीकेशन क्या है, write an application to the principal for 2 days leave. तो आप लोग के लिए जो इजी लगता है, एसे लिखना इजी है तो आप लोग को एसे लिखिए, या तो एप्लीकेशन लिखना इजी है तो आप लोग के लिए, तो आप लोग को एप्लीकेशन लिखना यहाँ पर ज़रूरी है।
टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए आपको सबसे पहले टे-, टेलीग्राम ऐप ओपन कर लेना है। टेलीग्राम ऐप ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको ऊपर देखिएगा आप लोग को सर्च का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर सर्च में आप लोग को kushtalk सर्च करना है। kushtalk जैसे ही सर्च आप लोग करेंगे, जो मेरा यूट्यूब चैनल का नाम है वो सर्च करना है। देखिए यहाँ पर kushtalk से मेरा चैनल आ जाएगा। ये देखिए इसमें सब्सक्राइबर लिखा हुआ होगा, यहाँ पर ऊपर काउंट सब्सक्राइबर का कितना है, अभी 599 सब्सक्राइबर है। तो इसको आके आप लोग को ज्वाइन बटन, यहाँ पे ज्वाइन बटन का ऑप्शन होगा नीचे, तो ज्वाइन बटन आप लोग को क्लिक कर लेना है। इसमें आपको सारा अपडेट मिल जाता है। देखिए यहाँ पर सारा अपडेट मैं सबसे पहले मैं इसी टेलीग्राम चैनल पर देता हूँ, उसके बाद ही मैं आप लोग को यूट्यूब पर वीडियो बनाता हूँ। तो आप लोग टेलीग्राम चैनल जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।
अब बढ़ते हैं आगे, यानी कि सेक्शन बी में। सेक्शन बी में क्या होता है, जो बुक से रिलेटेड क्वेश्चन रहता है वो आता है। वो तो ऊपर वाला जो था वो ग्रामर से रिलेटेड था सारा, अब है कि बुक से रिलेटेड। तो अब बुक कहाँ से आप लोग को मिलेगा, तो राजधानी का गाइड से आप लोग पढ़ सकते हैं, जो कि इंग्लिश का आता है। अगर आप लोगों के पास bbose का इंग्लिश का खुद का जो बुक है वो नहीं है तो आप लोग राजधानी गाइड ले सकते हो। कैसे लेना है वो सारा मैं वीडियो में ऊपर पिन कर दूंगा, वो आप लोग को पता चल जाएगा कैसे राजधानी गाइड आप लोग को मिल जाएगा आप लोग को, ठीक है। तो आगे मैं बात करता हूँ कि क्या करना है सेक्शन बी में। Answer the following question from the poem the soldier, ठीक है। एक पोएम है द सोल्जर, उसी से ये 5 क्वेश्चन दिया गया है, 5 मार्क्स का। अब ये सब बुक से क्वेश्चन है, ठीक है, ग्रामर का खत्म हो गया। तो ये आप लोग को बुक से क्वेश्चन, ये आप लोग को खुद से सॉल्व करना होगा। इसका मैं आंसर नहीं बताने वाला हूँ क्योंकि ये लंबा लंबा आंसर होगा। इसी में और करके दिया गया है, ये अगर आप लोग को नहीं आता है तो इसी में आप लोग को एक यहाँ पर लाइन दिया गया है, देखिए 3-4 लाइन, इसमें आप लोग को अपना ओपिनियन देना है, ओपिनियन लिखना है। या तो आप ऊपर वाला ये पांचों सॉल्व कीजिए, या तो आप ये लाइन पढ़ के इस पर ओपिनियन दीजिए अपना, कम से कम एक पेज का लिख दीजिए आप लोग, क्योंकि 5 मार्क्स का ये क्वेश्चन है। अगर ये पांचों नहीं आता है तो अगला है write a critical appreciation of any of the following poem. ये भी 10 मार्क्स का, ये ध्यान में रखिए 10 मार्क्स का है तो 2 पेज एटलीस्ट आप लोग को लिखना पड़ेगा, नहीं तो 10 मार्क्स नहीं मिलेगा। तो इस तीनों में से किसी एक पोयम पर आप लोग को क्रिटिकल एप्रिसिएशन लिखना है, यानी, यानी कि एक पोयम पे जरूर लिखना है तीनों में से, ठीक है। ये सब बुक्स का क्वेश्चन है, आप लोग पढ़े होंगे या फिर पढ़ते होंगे, आप लोगों को पता होगा। सेक्शन सी है, ये भी बुक का है, 5 क्वेश्चन इसमें दिया गया है, इसमें भी ये भी 5 मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक है। देख लीजिए आप लोग, पढ़ लीजिए, या तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए या तो नोट कर लीजिए कॉपी में सारा क्वेश्चन। और पीडीएफ चाहिए तो आप लोग को मैंने बताया हुआ है कि कैसे पीडीएफ लिया जाता है मेंबरशिप ज्वाइन करके, आप लोगों को पता होगा।
अगला है पंद्रहवा नंबर क्वेश्चन, इसमें क्या है, answer the following question briefly. इसमें क्या है, ये भी बुक से रिलेटेड है। इसमें आप लोग को चार क्वेश्चन है, पाँच पाँच मार्क्स का। ये सारा जो था ये सब एक एक मार्क्स का था, बट अब जो है अब है चार चार, माफ़ कीजिएगा पाँच पाँच मार्क्स का एक क्वेश्चन है, ठीक है। ये चारों क्या करना है आप लोग को, पाँच पाँच मार्क्स का एक क्वेश्चन है, ट्वेंटी मार्क्स का टोटल ये फिफ्टीन नंबर है। और, और करके दिया गया है आगे, तो अगर आप लोग ये चारों सॉल्व करते हैं तो नीचे वाला और वाला नहीं करना है, अगर और वाला करते हैं तो ये चारों नहीं करना है, बट लंबा आंसर लिखना पड़ेगा, कम से कम एटलीस्ट एक एक पेज का आंसर लिखना पड़ेगा एक क्वेश्चन का। तो ये यहाँ पर चार क्वेश्चन है, चारों आप लोग को सॉल्व करना है, तब आप लोग को ट्वेंटी मार्क्स मिलेंगे। और करके दिया गया है, ये भी क्वेश्चन है, वैसा ही इसमें भी चार क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें भी चार क्वेश्चन है और ऊपर वाले में भी चार, या तो ऊपर वाला चार बनाइए या तो नीचे वाला चार, आप लोग को ट्वेंटी मार्क्स का या पाँच पाँच मार्क्स का चारों क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो आप लोग क्वेश्चन देख लीजिए सारा। अब है sixteen number question, sixteen number question जो है वो लास्ट है, टेन मार्क्स का है, ये हर इंग्लिश में रहता है। इसमें आप लोग क्या बोला, write down the name of five Indian novelist and their work. या तो आप ये सॉल्व कीजिए या तो और, और करके दिया गया, या तो आप write a note on importance of future of English in India, इस पर आप लोग लिखिए अपना दो पेज एटलीस्ट, क्योंकि टेन मार्क्स का, या तो और इसमें भी दिया गया write a note on modern English. तो आप इस तीनों में से किसी एक टॉपिक पर आप लोग को दो पेज लिखना पड़ेगा एटलीस्ट। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन का यही है मतलब कि तीनों और करके दिया गया, इस तीनों में से किसी एक पर आप लोग लिखना है दो पेज का एटलीस्ट, तभी आप लोग को दस मार्क्स मिलेंगे। तो ये रहा इंग्लिश का QUESTION PAPER। तो अब तक बायोलॉजी का QUESTION PAPER हो गया है, इंग्लिश का हो, हो गया है ये। अब आने वाला है किसी और सब्जेक्ट का, बायोलो-, बायोलॉजी का हो चुका है, इंग्लिश का हो चुका है, अब वो फिजिक्स का हो सकता है, केमिस्ट्री का हो सकता है, या फिर हिंदी का हो सकता है, या फिर मैथ्स का हो सकता है। तो आने वाला जो भी सब्जेक्ट का वीडियो है वो आप लोग को कैसे नोटिफिकेशन मिलेगा, तो आप लोगों को घंटी की बेल आइकन को दबा के रखना है। जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूंगा आने वाले अगले सब्जेक्ट का, तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिल सकेगा और आप लोग तैयारी कर सकेंगे प्रीवियस ईयर QUESTION PAPER पढ़ के सॉल्व करके कि कैसा क्वेश्चन आता है, और आने वाले किसी भी सेशन में आप लोग एग्जाम देंगे तो सारे में वो आप लोग को हेल्प करेगा। तो ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा I hope. अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को Like कीजिएगा, Comment कीजिएगा, Share कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। चलिए मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।